एक बार फिर से स्वागत हैं आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पर इंडियोन आइडल को आज कौन नहीं जानता सभी लोग इस चीज़ से बाकिफ हैं इंडियोन आइडल से एक बड़ी ख़वर निकल कर आ रही है कभी संसनी खेश खुलासे तो कभी इमोशनल ड्रामा टियार पी के लिए रियलिटी शो में हिटी ए फंडे दोस्तों हम आपको इस वीडियों फुल डिटेल के साथ समझाएंगे को सब्सक्राइब कर लेकर क्यों बढ़के एक दौर में रियलिटी शो का कोर कंटेंट बस अपनी थीम पर ही टिका रहता है इसलिए मेकर्स के सामने भी बड़ी चुनोती होती है कि वो कैसे अपने शो को हिट बनाएं इस वज़े से तगड़े कंपिटीशन के बीच अपने शो की अच्छी टियार पी के लिए कई सारे फंडे या कहें ट्रिक्स को फॉलो किया जाता है जानते हैं उनके बारे में आपको बता दें इमोशनल एंगल हिम यूमन बेस्ट स्टोरिज कहें या इमोशनल तड़का हमेशा से ही कंटेंट देते आया है डेलिट्री शो में अगर किसी के आसु छलके तो समझो कि वो एपिसोड हिट हो गया इन दिनों शो में इमोशनल का खूब तड़का देखने को मिल जाएगा कस्टेंटेंट की जिन्दगी के इमोशनल पहलियों को चाहें के बी सी हो या डांस इंडिया हो या बिग बॉस हो या इंडियन आइडल हर मंच पर बुलाया जाता है या फिर बनाया जाता है मेकर्स का उन गेस्ट पर भी फोकस रहता है जिनकी मौझूद की शो में चार चांद लगाएं इस फेहरिस्त में गोबिंदा रेखा और रेखा सबसे बड़ा उधारण है अमूमन हर रेयलिटी शो में गोबिंदा और रेखा नजर आ चुके हैं उनकी बातें और मौझूद की इतनी एंटर्टेनिक होती है के टी आर्प को बूस्ट मिलता है जिया दोस्तो आपको बता दें के गरीबी इन दिनों एक ट्रेंड सा चल रहा है कंटेस्टेंट की गरीब इस से शो को चर्चा में बने रहने का मौका मिलता है साधी 6-10 TRP भी मिलती है और आपको बता दें संसनी खेज खुलासे बताने के रेयलिटी शो में कई बार सेलिबरिटी गेच्ट जजगेष्ट या कंटेस्टेंट बड़े खुलासा करते हैं इन संसनी खेज खुलासों के चलते शो अगले दिन हेड्लाइनस में होता है इन खुलासों की वज़े से शो को दबरस्त फायदा होता है बिक बॉस में भी कंटेस्टेंट अपनी जिंदगी से जुड़े बड़े राज बेपरदा करते हैं अमुमन मेकर्स को ऐसे ही कमेंट हमीद होती है आपको बता दें फेक स्टोरीज रेलिटी सो में आने वाले कंटेस्टेंट को भी लाइम लैट में रहना पड़ता है इसलिए कई बार बेखुद फेक स्टोरीज क्रेट करते हैं बिग बॉस इसका सबसे अच्छा उधारण है सो में रहने के लिए में दर्सकोल ख़ार दोकेवाजी करना नई बात नहीं है जिया दोस्तोर दो दिगज एक्टरों का कहना है सलमान खान और सारुख खान का कहना है कि सबाय भटको फिरसे दोवारा शो में वापस बुलाया जाए उनका कहना है कि किसी गरीब की जिन्दगी से ना खेला जाए पहले तुम शो में बुलाते हो उसके बाद में उन्हें बाहर निकाल देते हो इस तरह से किसी की जिंदेगी को बरबाद न किया जाए दोस्तों आपको क्या लगता है क्या सवाई भट को शो के अंदर फिर से वापस आना चाहिए या नहीं अपनी रैक कमेंटर वक्स में जरूर बताएं इस वीडियो को अपने आरदोस्तों में शेयर जरूर करें मिलते हैं अस्टिवरियों तब तरह से किसी की अधार ना है